नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आइए आज की क्लास में सीरीज का ईवीएस का सीरीज अगला देख लेते हैं पूरा। और आज के सीरीज में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पूरा बता देंगे और क्वेश्चन से, से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उसको भी आपको समझा देंगे। तो उस पूरे वीडियो को ध्यान से देखें और जितना भी ईवीएस की सीरीज है उसको सारी सीरीज को लगातार देखते चलें। और और इस इससे पहले आपको सीडीपी का भी सीरीज चलाए थे जितना भी था और उसमें भी कम से कम आपको तीन सौ या साढ़े तीन सौ क्वेश्चन होगा, तो तो उसको भी पूरा एक बार देख लीजिए। इसके बाद फिर मैथ का भी सीरीज चलाएंगे तो उसको भी देख लीजिएगा। इसीलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, गंगा एक्शन प्लान को लाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस सुधार हेतु है? देखिए यदि गंगा एक्शन प्लान की बात करें तो उसको लाने के लिए जो हाँ किस सुधार हेतु है, देखिए तो उसका उद्देश्य क्या था गंगा एक्शन प्लान का, तो क्या था, तो जल की गुणवत्ता को बनाए रखना। याद रखिएगा गंगा एक्शन प्लान का क्या उद्देश्य था, जल की गुणवत्ता को बनाए रखना। ऑप्शन इसका ए सही है। यदि जल के बारे में यदि जाना तो थोड़ा सा दिमाग में सेट रखिएगा कि जल का जो घनत्व होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है। जल का हिमांक बिंदु होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। जल का गलनांक होता है सौ डिग्री सेल्सियस और इसका सूत्र क्या होता है, एच टू एस। तो क्या होगा इसका रासायनिक नाम हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड होता है। जल का रासायनिक नाम हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड। और याद रखिएगा जल के अणुओं के बीच कौन सा होता है स्थान, अंतरा अणु का स्थान पाया जाता है। ऐसे होता देखिए एच ओ एच होता है, इसके बीच में क्या पाया जाता है, अंतरा अणु का स्थान होता है। इसीलिए अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि एक बर्फ़ के टुकड़े को जल पर रखा जाए तो यदि बर्फ़ पूरा पिघल जाए तो जल का लेयर समान रहता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जल के अणुओं के बीच में क्या होता है, अंतरा अणु का स्थान होता है। आगे देखते हैं, देखते हैं देखते हैं क्वेश्चन सेकेंड है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? देखिए कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो देखिए ग्रीन हाउस गैस कौन कौन से होते हैं पहले उसको जान लेते हैं। देखिए पहला होता है सी ओ टू होता है, फिर होता है एन टू ओ होता है नाइट्रस ऑक्साइड, फिर होता है सी एच फोर है, फिर होता है आपका जलवाष्प होता है। ये सब सारे गैसें क्या होती हैं, फिर एस ओ टू होता है, एन ओ टू होता है, ये सारी गैसें क्या सी एफ सी भी होती है, ये सारी गैसें क्या होती हैं तो ग्रीन हाउस गैस हैं। और कौन सी नहीं है तो, तो कौन सी नहीं है तो हीलियम गैस, ऑप्शन इसका सी सही होगा, हीलियम गैस नहीं होती है। और थोड़ा सा हीलियम के बारे में जान जाइए, हीलियम गैस हाँ सबसे हल्की गैस होती है एच ई, और ये एक अक्रिय गैस भी है। याद रखिएगा सबसे जो पहला अक्रिय गैस है आवर्त सारणी में वो कौन सा है, हीलियम ही है। और हीलियम सर्वाधिक कहाँ बनता है तो सूर्य पर। सूर्य पर हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर नाभिकीय संलयन की क्रिया से क्या बनाते हैं? हीलियम गैस बनाते हैं। यह एक अक्रिय गैस भी है और सबसे हल्की गैस भी है, इसलिए इसका प्रयोग कहाँ होता है? तो हवाई जहाज़ के जो टायर होते हैं, टायरों में, हवाई जहाज़ों के टायरों में, में प्रयोग प्रयोग करते हैं। और जो गो गोताखोर होते हैं, गोताखोर जो जाते हैं समुद्र के अंदर, तो वो तो जो गोताखोर का टैंक होता है उसमें ऑक्सीजन के साथ क्या मिला होता है? हीलियम मिला होता है। इसको ध्यान में सेट रखिएगा। और जो ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, इसके बारे में जानते ही हैं, ये मानव शरीर के लिए लाभदायक और हानिकारक दोनों प्रकार की गैसें होती है, लाभदायक भी हैं और हानिकारक भी होती हैं। और देखिए ग्लोबल वार्मिंग, हरित गृह प्रभाव दोनों के लिए, ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग दोनों के लिए कौन सी गैस होती है उत्तरदायी? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस। और यदि मीथेन गैस की बात करें तो इसे क्या बोलते हैं? मार्स गैस बोलते हैं या बायोगैस बोलते हैं। इसका नाम है मार्स गैस या बायोगैस या गोबर गैस, मीथेन गैस को कहा जाता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, ध्वनि प्रदूषण का मापन किस इकाई द्वारा किया जाता है? देखिए ध्वनि प्रदूषण का मापन किसके द्वारा करते हैं? तो देखिए ध्वनि को किससे नापते हैं? डेसिबल में नापते हैं, डीबी। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या होता है? डीबी होता है, इसको नापते हैं। देखिए जूल, जूल किसका मात्रक होता है? तो कार्य का, वर्क का मात्रक होता है। न्यूटन किसका मात्रक होता है? तो बल का, क्योंकि सबसे पहले कौन बताया था बल को? न्यूटन ने डिफाइन किया था। नैनो इकाई में क्या होता है? दस पर माइनस नौ होता है, याद रखिएगा एक नैनोमीटर में दस पर माइनस नौ मीटर होता है। आगे देखते हैं ग्रीन मफलर संबंधित है। देखिए ग्रीन मफलर ये ncert का बहुत टॉप क्लास का एक क्वेश्चन में आता है। देखिए ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? तो ये ध्वनि से संबंधित होता है। किससे संबंधित है? ध्वनि प्रदूषण से संबंधित होता है। आगे देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को मनाया जाता है। आगे देखते हैं निम्नलिखित किस गैस के कारण भोपाल त्रासदी हुई है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ncert के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हाँ भोपाल गैस त्रासदी ये पहले घटना कब हुई थी इसको दिमाग में सेट रखिएगा। देखिए कहीं कहीं टू देगा तो कहीं कहीं तीन देता है, दो या तीन दिसंबर, इसको सही याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। कहाँ पर हुआ था? देखिए दो या तीन दिसंबर, कहीं कहीं दो देगा कहीं कहीं तीन देगा, तो दोनों सही रहे। दो या तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल त्रासदी घटना हुई थी। भोपाल में M I C methyl isocyanide gas के रिसाव के कारण। और यह कहाँ पर हुई थी? तो एक आ, कंपनी थी जिसमें मेथिल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था, जिसकी वजह से आठ हज़ार लगभग लोगों की मृत्यु हो गई थी और पंद्रह हज़ार लोग घायल हो गए थे इससे या किसी न किसी रोग से पीड़ित हो गए थे। तो इसको याद रखिएगा, कौन सी गैस थी? मिथाइल आइसोसाइनाइड थी।
आगे देखते हैं गैसीय अपशिष्ट है। देखिए गैसीय अपशिष्ट कौन सा है? तो देखिए गैस किससे निकल निकलता है? तो लकड़ी कोयला के जलने वाला धुआं, सब्जी फलों के छिलके से इसे नहीं, घरों में हमारे का गंदा पानी इससे भी नहीं, इससे भी नहीं होता है। किससे होता है? लकड़ी कोयला के जलने वाला धुआं गैसीय अपशिष्ट के रूप में होता है। आगे देखते हैं वायु दाब नापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? देखिए वायु दाब नापने वाला यंत्र किससे जाना जाता है? तो बैरोमीटर से। किससे? बैरोमीटर से। देखिए बैरोमीटर के बारे में थोड़ा सा जान जाइए। देखिए बैरोमीटर यंत्र में तीन कंडीशन बनता है। एक, जो पारा होता है छिहत्तर सेंटीमीटर पर, यदि वो ऊपर जाने लगे तो स्वच्छ मौसम को दर, को दिखाता है। इसको सेट रखिएगा, यदि पारा ऊपर जाए तो क्या दिखाता है? स्वच्छ मौसम को। यदि पारा धीरे धीरे नीचे जाए तो किसको दिखाता है? वर्षा के मौसम को दिखाता है। और यदि अचानक नीचे गिर जाए तो आंधी और तूफान के मौसम को दिखाता है। इसको सेट रखिएगा दिमाग में। बाकी जानते हैं थर्मामीटर से क्या नापते हैं? ताप मापते हैं। सिस्मोग्राफ से क्या मापते हैं? भूकंप की तीव्रता नापते हैं। और हाइड्रोमीटर से क्या नापते हैं? आपेक्षिक आर्द्रता नापते हैं। आगे देखते हैं कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषण अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण। देखिए अम्लीय वर्षा में एस ओ टू भी होता है और एन ओ टू भी होता है, इन दोनों का होता है बड़ा योगदान। लेकिन इसमें केवल एक आपसे पूछा है तो क्या हो जाएगा? एस ओ टू हो जाएगा। और याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन कि अम्लीय वर्षा में एस ओ टू और एन ओ टू की मात्रा कितनी होती है? तो केवल पाँच परसेंट। याद रखिएगा अम्लीय वर्षा में अम्लों की मात्रा कितनी होती है? तो पाँच परसेंट। ऐसा नहीं कि नहीं पूरा एस ओ टू और एन ओ टू का वर्षा होता है, नहीं, पानी होता है उसमें केवल पाँच परसेंट क्या होता है? एस ओ टू और एन ओ टू होता है। देखिए अम्लीय वर्षा के कारण ही जो ताजमहल है उस पर क्या हो रहा है? पीलापन का निशान बन रहा है। इसके बाद देखते, देखते हैं क्वेश्चन अगला है। देखिए इसके बाद अगला है निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? देखिए कौन सी नहीं है ग्रीन हाउस गैस, तो कौन सा होगा इसका? देखिए कौन सा पूछा ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो देखिए कौन सा होगा? C O, carbon monoxide green house gas नहीं है, बाकी सभी हैं। याद रखिएगा कार्बन मोनोऑक्साइड वातावरण में धुओं से निकलती है, गाड़ियों के धुओं से निकलती है और तुरंत किसमें हाँ बदल जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड में। वातावरण से ऑक्सीजन को लेकर तुरंत क्या जाती है? सी ओ टू के रूप में बदल जाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड को सबसे विषैला गैस मानते हैं क्योंकि यह क्या होती है? गाड़ियों के धुओं से निकलती है। आगे देखते हैं अगला, देखिए अगला है, वायुमंडल में निन्यानवे परसेंट भाग पर किन दो गैसों का विस्तार। देखिए यदि निन्यानवे परसेंट यदि भाग पूछेंगे तो देखिए किसका होता है, तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का। कितना पाया जाता है नाइट्रोजन? अठहत्तर परसेंट और ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट पाया जाता है। यदि कार्बन डाइऑक्साइड पूछ देगा तो क्या बताएंगे? Zero point zero three percent और argon zero point nine three percent, याद रखिएगा इसको। आगे देखते हैं, वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम क्या है? कौन सी परत होती है? तो क्षोभ मंडल, जिसमें मौसम का बनना, बादलों का बरसना, वर्षा का होना, सभी सभी प्रकार की गतिविधियाँ इसी मंडल में होती है, उसे क्या बोलते हैं? क्षोभ मंडल। पृथ्वी के वातावरण की किस तरह की सतह में ओजोन परत पाई जाती है? तो ओजोन परत किस में पाई जाती है? तो याद रखिएगा समताप मंडल में। और देखिए समताप मंडल को को, को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में? स्ट्रेटोस्फीयर। देखिए सौ से सौ और सौ किससे होता है? एस से, तो इसे बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। याद रखिएगा ऐसे ऐसे इसको कर सकते हैं। या समताप तो पहला अक्षर क्या है? सौ है, तो सौ की अंग्रेजी क्या होती है? एस, तो स्ट्रेटोस्फीयर उसकी इंग्लिश होती है, तो उसको ऐसे याद रख सकते हैं। इसका ऑप्शन बी सही होगा। इंद्रधनुष में रंगों को का क्रम होता है। देखिए इंद्रधनुष में रंगों का, का क्रम क्या होता है? बैनिया बैनी आह पीनाला या बिग बियर होता है, याद रखिएगा। V I B G Y O R होता है, बिग बी और होता है। देखिए बैगनी, नीला, जामुनी, नीला, हरा, पीला। देखिए जो जो उसका जो क्रम होता है बिग बियोर का, वो देखिए बैगनी, नीला, हरा, पीला, नीला, नारंगी, लाल। देखिए इसमें थोड़ा सा ऑप्शन में आठ रंग दे, दे दिया, लेकिन होता सात रंग है। इसका ऑप्शन इसका डी सही होगा। इसमें आठ रंग दे दिया लेकिन होता इसमें बस केवल सात रंग है। देखिए बंद कमरे में यदि कोई तीन चार घंटे के लिए कोयले की अंगूठी का प्रयोग करता है तो इसका खतरनाक प्रभाव होगा। देखिए कोयले की अंगूठी से कौन सी गैस निकलती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है जो धुएं के रूप में निकलती है गैस, तो जो बहुत हानिकारक होता है। देखिए तो क्या हो जाएगा? तो रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी। इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन अगला है, फ़ारेनहाइट के पैमाने पर पानी का क्वथनांक कितना डिग्री सेल्सियस होता है? देखिए इस तरह से पानी का क्वथनांक कितना होता है? सौ, तो फ़ारेनहाइट पर कितना होगा? दो सौ बारह होता है। लोहे की छड़ को एक सिरे से गर्म करने पर दूसरा सिरा गर्म हो जाता है, इस प्रभाव के पदार्थ को कहते हैं। देखिए इसे क्या बोलते हैं? यदि लोहे के छड़ का एक सिरा गर्म करें तो दूसरा सिरा भी गर्म होता है, तो इसे क्या बोलते हैं? उष्मा का सुचालक।
देखिए पृथ्वी की ऊष्मायन का अर्थ, देखिए पृथ्वी की ऊष्मायन का अर्थ क्या होता है? तो ग्रीन हाउस गैस द्वारा पृथ्वी के तापमान में वृद्धि। ऊष्मायन का मतलब ऊष्मा में वृद्धि कैसे होता है? ग्रीन हाउस गैसों के कारण। आगे देखते हैं, अम्लीय वर्षा की से ऐतिहासिक इमारतों तथा मूर्तियों का संक्षारित होना कहलाता है। देखिए अम्लीय वर्षा की भी यदि बात करें तो, तो देखिए क्या कहलाता है? स्टोन लेप्रोसी। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, स्टोन लेप्रोसी होता है। जैसे क्या होता है, अम्लीय वर्षा के कारण जो भी संगमरमर होता है इमारतों के उस पर पीलापन का निशान पड़ता है, उसे बोलते हैं स्टोन लेप्रोसी। मिनी माता रोग प्रदूषित जनित रोग है जो परिणाम। देखिए मिनी माता एक घटना है जापान की, ये ncert में, में, में भी मतलब दिया गया था कि देखिए ये जापान में जो लोग होते हैं वो जो कंपनियों का जो अपशिष्ट पदार्थ के रूप में निकलता है पारा, उसको ले जाकर तालाब में फेंक देते हैं। तालाब की जो मछलियाँ होती हैं पारे को खाकर उनका देहांत हो जाता है और उसी मछलियों को वहाँ के लोग खाते हैं तो उन्हें कौन सा रोग हो जाता है? मिनी माता रोग होता है। तो देखिए यह किससे होता है? तो औद्योगिक पारा अपशिष्टों को छोड़ने का, इसका ऑप्शन सी सही होगा। देखिए इसके बाद बाद देखते हैं भारत के किस राज्य में पानी पंचायत प्रारंभ। देखिए पानी पंचायत किस राज्य में सबसे पहले हुई थी आरंभ? तो महाराष्ट्र में हुई थी, इसका ऑप्शन डी सही है। ओजोन पर सूर्य से आने वाले किन किरणों को रोकता है? तो अल्ट्रावायलेट किरण, पराबैंगनी किरणों को रोकता है, ऑप्शन डी इसका सही होगा। आगे देखिए क्वेश्चन, भूमिगत जल को उसके प्रारंभिक स्तर पर पुनः लाने के लिए निम्न में से कौन सा सर्वथा उचित है? देखिए भूमिगत जल को पुनः उसके प्रकृति स्तर पर लाने के लिए देखिए सबसे पहले क्या करते हैं तो देखिए देखिए पाताल तो कुओं का अधिक निर्माण किया जाना। जैसे कुओं का निर्माण करते हैं तो जो उसका लेवल होता है वो प्राकृतिक के जो पहले का लेवल होता है उसी के लेवल में आ जाता है। भोपाल त्रासदी घटना कैसे हुई थी? मिथाइल आइसोसाइनाइड के कारण। ओजोन वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी? देखिए वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी होती है? तो मध्यमंडल होती है, जिसमें उल्का पिंड का टूटना होता है इसमें, तो सबसे ठंडी परत होती है मध्यमंडल। सबसे गर्म परत कौन सी होती है? तो आयन मंडल होती है। सबसे निचला मंडल कौन सा होता है? तो क्षोभ मंडल होता है। किसी नदी किससे नदी के प्रदूषण स्तर को नापा जाता है? तो किससे ना, नापते हैं? बीओडी से नापा जाता है। याद रखिएगा बीओडी सूचक होता है जो किसी भी नदी के प्रदूषक स्तर को बताता है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? देखिए ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो याद रखिएगा मीथेन गैस, एक कौन सी होती है? एक मीथेन गैस होती है जो है।
पृथ्वी पर पहुंचने वाले, पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों से अवशोषित होती है? देखिए यदि पृथ्वी पर जो कोई किरण पहुंचती है तो किससे होती है अवशोषित? तो अल्ट्रावायलेट किरणों से, पराबैंगनी किरणों से होती है अवशोषित। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो सोलह सितंबर को मनाया जाता है। समुद्र का कितना प्रतिशत जल पीने योग्य है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये ncert में दिया है। देखिए समुद्र का कितना प्रतिशत जल, हाँ देखिए समुद्र का कितना प्रतिशत जल पीने योग्य है? तो लगभग एक परसेंट के, के नियर अबाउट है। ये ncert में आपको पूरा पूरा विस्तार से भी मिल जाएगा कितना परसेंट होता है, तो, तो zero point six five percent होता है पीने योग्य पानी। देखिए बी ओ डी फाइव क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि देखिए बी ओ डी फाइव आपको भी बताएंगे। देखिए बी ओ डी से क्या नापते हैं, तो किसी भी नदी का जो प्रदूषित स्तर है वही नापा जाता है बी ओ डी से। और देखिए बी ओ डी फाइव क्या होता है, तो देखिए biochemical oxygen demand in five day, ये बी ओ डी का फुल फॉर्म होता है। ऑप्शन इसका बी सही होगा। हरितगृह के प्रभाव के द्वारा पृथ्वी पर कौन सा रेडिएशन होता है? देखिए हरितगृह प्रभाव से कौन सा होता है रेडिएशन, तो कौन सा होता है? तो इंफ्रारेड रेड होता है, इंफ्रारेड होता है रेडिएशन, इसे क्या बोलते हैं? अवरक्त रेडिएशन, अवरक्त होता है, याद रखिएगा इसको। लंदन धूम्र पाया जाता है। देखिए लंदन धूम्र क्या होता है, इसको दिमाग में सेट रखिएगा। इसका ऑप्शन इस पर टिक भी कर दिया गया है कि शीतकाल के सुबह का समय क्या क्या कहता है, लंदन और धूम्र कहा जाता है। इसको वहीं से लिया गया है, इंग्लैंड के राजधानी लंदन से ही। लेकिन बस इसमें थोड़ा सा दिमाग में सेट रखिएगा कि जो भी सुबह सुबह का मौसम होता है जिसमें संघनन की क्रिया होती है जल में, संघनन और वाष्पन ये दोनों क्रिया होती है, इन्हीं दोनों को मिल-, मिलाकर क्या बोलते हैं, लंदन धूम्र कहा जाता है। यह शीतकाल में सुबह का समय होता है जब वो कुहासा हल्का हल्का सा होता है, उसे ही बोला जा-, जाता है। <clears throat> आगे देखते हैं, <clears throat> Bhopal gas त्रासदी में, में से किसके कारण हुई? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड के कारण होती। श्वेत फेफड़ा कैंसर होता है। देखिए श्वेत फेफड़ा कैंसर किसके वजह से होता है? तो देखिए ये होता है टेक्सटाइल से जो होता है, टक जो होता है उस, उसे क्या बोलते हैं, टेक्सटाइल जो होता है ना, चमकीले जो होते हैं पदार्थ, उसमें अभ्रक होता है, जो से क्या होता है, श्वेत फेफड़ा कैंसर होता है। जो जैसे में समझ सकते हैं जो शादी ब्याह में जो चमकीले पदार्थ प्रयोग होते हैं उसे भी, उसमें भी क्या होता है, अभ्रक होता है। जो होता है बनता है टेक्सटाइल, उसमें भी क्या होता है, अभ्रक होता है।
उससे क्या होता है? श्वेत फेफड़ा कैंसर होता है। आगे देखते हैं, निम्न में से किस गैस की गहन संलग्नता हीमोग्लोबिन से होती है? देखिए किसकी होती है हीमोग्लोबिन से? तो कार्बन मोनोऑक्साइड की होती है। देखिए जितने भी धुआं होते हैं, गाड़ियों के धुएं या लकड़ी के धुएं या कोयले के धुएं या चिमनियों के धुएं, इन सबसे क्या निकलता है? Carbon monoxide. वातावरण में सबसे जहरीला गैस क्या होता है? Carbon monoxide. और ये देखिए शरीर में जाता है हमारे तो ब्लड में क्या होता है? घुल जाता है, रक्त में घुल जाता है, जिससे हमारी जान चली जाती है। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। आगे देखते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव सर्वप्रथम पहचाना गया था। देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव सबसे पहले कहाँ पहचाना गया था? जीन बैप्टिस्टे ग्रीनवुड में, जीन बैप्टिस्टे फ्यूरियर में, जीन बैप्टिस्टे ग्रीन हाउस, इनमें से कोई नहीं। देखिए सबसे पहले कहाँ पहचाना गया था? तो ये जीन बैप्टिस्टे फ्यूरियर में पहचाना गया था ये ग्रीन हाउस इफेक्ट। इनमें से कौन सा वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार है? देखिए वैश्विक तापन के लिए chlorofluorocarbon, methane, carbon dioxide सभी हैं, सभी हैं, उपरोक्त सभी। इनमें से कौन सा अम्लीय वर्षा में उपस्थित हो? देखिए अम्लीय वर्षा में क्या होता है उपस्थित? तो हाँ हाइड्रोजन के भी सल्फाइड और नाइट्रोजन के भी ऑक्साइड, ये दोनों होते हैं। तो, तो ए और बी दोनों होगा इसका। निम्न में से किस स्तर के नीचे पर ओजोन परत में छिद्र की संज्ञा दी जाती है? देखिए याद रखिएगा, पहले ओजोन परत की जो मोटाई किसे नापते हैं? डॉब्सन से होता है, डी यू डॉब्सन से नापते हैं इसकी मोटाई। और जो पूछा क्वेश्चन, तो देखिए यदि बात करेंगे कि किस स्तर के नीचे की बात करें तो दो सौ डी यू के नीचे की बात होती है। ऑप्शन इसका सी सही होगा। विश्व उष्मायन के लिए निम्न में से कौन सा कारक हो? देखिए विश्व उष्मायन का मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग। हाँ, ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस होती है? उतना है तो सी ओ टू आपको बताया सबसे अधिक होती है C O two, carbon dioxide. तो यदि इसकी बात करें तो देखिए तो वाहन से निकली गैस, देखिए वाहनों से कौन सी गैस निकलती है? याद रखिएगा सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। और अभी आपको बताया कि जो कार्बन मोनो होता है ऑक्साइड, ये वातावरण में तुरंत निकलता है और तुरंत किसमें आता है? अब बदल जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड में। तुरंत वातावरण में सी ओ आया और वातावरण से ऑक्सीजन को लेकर क्या हो जाता है? तो होता है तुरंत कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है। देखिए महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण क्या होता है? बर्फ का पिघलना। पूछ देगा बाढ़ कैसे आता है, तो याद रखिएगा बर्फ के पिघलने से क्या होता है? बाढ़ आता है। और कैसे पिघलता है बर्फ? सबसे अधिक तापमान के कारण। देखिए वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस है। देखिए वातावरण में सबसे अधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सा होता है? तो एस ओ टू होता है, जो अम्लीय वर्षा के लिए क्या होता है? सहायक होता है या योगदान देता है सबसे अधिक। ही वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है।
वृक्षों द्वारा, मछलियों द्वारा, जंतुओं द्वारा, सूर्य प्रकाश द्वारा। देखिए वायु प्रदूषण को सबसे अधिक कैसे कम करते हैं? तो वृक्षों द्वारा, सर्वाधिक वृक्ष को लगाकर। सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? देखिए सूर्य से हानिकारक किरणों को पृथ्वी कौन सा करता है? तो समताप मंडल है, जिसे बोलते हैं ओजोन स्तर। जो समताप मंडल में ओजोन परत पाया जाता है उसे क्या बोलते हैं? ओजोन मंडल, उसे बोलते हैं ओजोन स्तर होता है, जो अल्ट्रावायलेट किरणों को सोख लेता है। इसका सूत्र क्या होता है? तो ओ थ्री होता है, याद रखिएगा। महासागर पृथ्वी पृष्ठ के अधिकांश जगह को आवृत किए हुए हैं, जो है लगभग। देखिए महासागर की बात करें तो पूरे विश्व में कितना परसेंट या, या कितने भाग पर पूरा फैला फैला हुआ है? तो तीन चौथाई भाग पर पूरा फैला है। महासागर की बात करें तो, तो सबसे बड़ा कौन सा है महासागर? तो पैसिफिक ओशियन होता है, जिसे बोलते हैं प्रशांत महासागर, जो विश्व का लगभग चालीस परसेंट भाग अकेले घेरा हुआ है। हम्म, आगे देखते हैं निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक उदाहरण है। देखिए वायु प्रदूषण का उदाहरण की बात करें तो धुआं और कुहासा, वाहनों से वाहनों से, से निकलने वाली गैस, जलती हुई लकड़ी या चारकोल से निकली गैस, तो इसका सभी हो जाएगा सभी। हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत लगभग है। देखिए हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है? तो इक्कीस परसेंट होता है इन्वायरमेंटल में। परम ताप तापक्रम पैमाना कौन सा है? देखिए परम ताप तापक्रम नाम तो देखिए कौन सा था, तो, तो इसे क्या बोलते हैं? हाँ, एक होता है डिग्री सेल्सियस, फिर फ़ारेनहाइट, फिर होता है केल्विन। तो देखिए इसे के से दिखाते हैं और डिग्री सेल्सियस को डिग्री सी से और फ़ारेनहाइट को एफ से। तो यदि बात करेंगे कि परम ताप को तो क्या बोलते हैं? केल्विन को बोला बोला जाता है। कौन होता है? केल्विन होता है। आगे देखते हैं ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है। देखिए ध्वनि प्रदूषण किससे नापा जाता है? तो डेसिमल में। इसका ऑप्शन सी सही होगा। हमारे पर्यावरण में किस, देखिए हमारे इन्वायरमेंटल में किस गैस का सर्वाधिक सांद्रण है? तो वो है नाइट्रोजन गैस से अठहत्तर परसेंट पाई जाती है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का वृद्धि प्रदूषक होता है? तो देखिए अम्लीय वर्षा का सबसे अधिक कौन होता है? तो सल्फर डाइऑक्साइड होता है। इसका ऑप्शन ए इसका सी हो जाएगा। वायु प्रदूषण का कारण होता है। देखिए वायु प्रदूषण के यदि कारण की बात करें, देखिए तो वायु प्रदूषण का सबसे अधिक कारण क्या होता है? तो देखिए धुआं होता है, जिसमें सबसे अधिक क्या पाया जाता है? सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। इकहत्तर परसेंट पृथ्वी का तल ढका हुआ है किससे? देखिए इकहत्तर परसेंट मतलब दो तिहाई भाग किससे ढका हुआ है पृथ्वी का तल? जल से, याद रखिएगा जल से सत्तर परसेंट होता है लगभग, और जो शेष भाग स्थल भाग होता है वो उनतीस पॉइंट एट होता है, याद रखिएगा इसको।
विश्व में जल संकट का, का प्रमुख कारण क्या होता है? तो जल संकट का प्रमुख प्रमुख कारण क्या है? तो नगरीकरण। दिन पर दिन इसकी संख्या बढ़ रही, जिसकी वजह से क्या हो रहा है? जल संकट हो रहा है। डेसिमल से किसी का डेसिमल निम्न में से किससे किसे मापने की इकाई है? तो डेसिमल को डेसिमल में क्या नापते हैं? तो ध्वनि को नापते हैं, साउंड को। वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो अठहत्तर परसेंट, एकदम एग्जैक्ट दिया है seventy eight point zero nine percent. निम्नलिखित में से किस का वेग अधिकतम होता है? देखिए किसका वेग यदि अधिकतम की बात करें तो, तो किसका होता है? प्रकाश का। कितना होता है? तीन गुणे दस पर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, याद रखिएगा इसको। हवा में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। हवा में कौन सी गैस पाई जाती है? नाइट्रोजन। ओजोन परत मिलती है कहाँ पर मिलती है? समता मंडल में यदि बात करें तो समता मंडल को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में? स्ट्रेटोस्फीयर। ऑप्शन बी इसका सही होगा। तो ये पूरा पूरा आज की सीरीज में आपका इक्यासी क्वेश्चन पूरा पूरा समाप्त हो गया। और देखिए फिर इसके बाद अगला वीडियो आएगा, उसमें फिर कोई अगला सीरीज ईवीएस का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेलेक्ट करके फिर आपको पूरा पूरा दे देंगे। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को भी पूरा ध्यान से बारीकी से देखें। थैंक्स।